नमस्कार प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप सब छुट्टियों का मज़ा भी ले रहे हैं और घर से पढ़ भी रहे हैं और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में भी आ रहा होगा। जैसा कि कल हम, हमने एक टॉपिक किया था सर्वनाम, तो उम्मीद करता हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। आज हमारा टॉपिक है विशेषण। अब ये विशेषण क्या होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। नाम विकास, हिंदी व्याकरण। ये देखो बच्चे, एक बच्चा दिखाई दे रहा है आपको। अब देखो, दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़ें। पहला वाक्य है, सुमन एक सुंदर लड़की है। दूसरा है, गुलाब का रंग लाल है। तीसरा वाक्य है, एक लड़का स्कूल जा रहा है। और चौथा है, कार का रंग लाल है। अब ये आप देखोगे कि भाई मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है, जैसे सुमन को, सुंदर को, गुलाब को, लाल को, एक, कार, लाल, ये सब मैंने लाल रंग के किए हुए हैं। तो ये क्यों किए हुए हैं ये मैं आपको आगे बताता चलूँगा। चलिए, मैंने आपको कहा कि मैं विशेषण पढ़ाऊँगा अब कि विशेषण क्या होता है। जैसे कि आपने इससे पहले जो स्लाइड थी उसमें देखा था कि मैंने कुछ शब्दों को लाल किया हुआ था, तो अभी आपको पता चल जाएगा कि क्यों किया हुआ था। पहले विशेषण की परिभाषा देखते हैं। परिभाषा देखने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि जैसे मैंने आपको संज्ञा भी बता चुका हूँ, मैं आपको सर्वनाम भी बता चुका हूँ। तो संज्ञा क्या है? किसी व्यक्ति वस्तु का नाम है, यानी जो भी वस्तु और उनका नाम है, चाहे वो लिविंग है या नॉन लिविंग या वो सजीव है या निर्जीव है, जिसका भी नाम वो सब क्या है? संज्ञा। इसी तरह सर्वनाम क्या है? जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग हो रहे हैं, जैसे कि मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था। अब विशेषण क्या है? जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताएँगे। ये देखो, संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता, जिसमें गुण, दोष, संख्या, परिणाम आदि बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। जैसे बड़ा, लंबा, सुंदर, एक, दो, ऊंचा, इसके अलावा और भी हो सकते हैं। देखो, काला कुत्ता, तो कुत्ता यहाँ पर क्या है हमारा, यहाँ संज्ञा है। मैंने आपको बताया कि भी किसी का भी नाम वो क्या होगी? संज्ञा। और वो कैसा रंग है? काला। तो यानी ये ये किस कुत्ते की क्या विशेषता है कि कुत्ता काला रंग का है। इसी तरह बूढ़ी औरत, तो औरत यहाँ पर संज्ञा है और बूढ़ी क्या है? वो उसकी विशेषता है। जैसा कि मैं आपको इसकी परिभाषा में बता चुका हूँ। ये देखिए, काला कुत्ता है आपके आगे और ये बूढ़ी औरत है। यानी जो हमारी जो दादी होती हैं या जिनकी उम्र बढ़ जाती है तो साथ साथ टाइम के साथ साथ वो ऐसी हो जाती हैं। आप भी ऐसे ही हो जाओगे। अब आगे बढ़ते हैं। विशेषण के चार भेद हैं, यानी विशेषण चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक, गुणवाचक विशेषण। नंबर दो, संख्यावाचक विशेषण। नंबर तीन, परिमाणवाचक विशेषण। नंबर चार, सार्वनामिक विशेषण। अब इनको अलग अलग पढ़ेंगे। ये देखो, एक कमजोर सा बच्चा दिखा रखा है। इसको इसको भी आप जब इसकी परिभाषा पढ़ोगे तब आप इसको भी बता पाओगे। सबसे पहले गुणवाचक विशेषण। अब गुणवाचक विशेषण जैसे गुण गुण किसी के गुण के बारे में बताएगा। देखिए, जिन शब्द से संज्ञा या सर्वनाम के गुण, रूप, रंग आदि का पता चले वो गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। एग्जाम्पल है, बगीचा बहुत ही सुंदर है। उसके बाद बच्चा बहुत ही कमजोर है। तो देखो, ये बच्चा यानी ये संज्ञा है और इसकी विशेषता क्या है? कमजोर है। तो ये इसका गुण है बच्चे का। ये बगीचा है, ये हमारा पिंजौर गार्डन है जो कि पंचकुला डिस्ट्रिक्ट में होता है है वहाँ पर उसके बारे में एक फोटो दिखाया गया है। तो ये कैसा है? सुंदर है। यानी इस बगीचे की कैसी विशेषता है कि यह सुंदर है। तो यह इसका गुण है, यह इसका रूप है। समझ में आ गया बच्चों? आगे चलते हैं, संख्यावाचक विशेषण। अब ये संख्यावाचक विशेषण क्या होता है? जैसे कि संख्या से ही पता चल रहा है, संख्या मतलब गिनती। देखिए, जिन शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित व अनिश्चित संख्या का बोध होता है वो संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे एक लड़का स्कूल जा रहा है, तो यहाँ पर देखो एक निश्चित संख्या है, है ना, और कौन जा रहा है? लड़का जा रहा है। कहाँ पर जा रहा है? स्कूल जा रहा है। ठीक है बेटा, तो ये संज्ञा की निश्चित संख्या के बारे में बताया। तो संज्ञा यहाँ पर लड़का है, ठीक है, स्कूल भी संज्ञा है, लेकिन यहाँ पर लड़का मेन जो संज्ञा है यहाँ पर मुख्य है, यहाँ पर लड़का बना हुआ है क्योंकि हम लड़के के बारे में बात कर रहे हैं। आज भारत में बहुत से लोग गरीब हैं। आपको पता होगा कि भारत में काफी गरीबी भी है, तो बहुत से लोग गरीब हैं जिनको गिना नहीं जा सकता, तो यह अनिश्चित संख्या है। ये देखो बच्चा स्कूल जा रहा है।
आओ बच्चों, स्कूल चले हम। उसके बाद है परिमाणवाचक विशेषण। अब ये परिमाणवाचक विशेषण क्या होता है? देखिए, बहुत ही आसान है, समझ में आ जाएगा। जिन विशेषण शब्दों से किसी वस्तु का नाप तोल का बोध होता है, जैसे हम दूध नापते हैं, तेल को लीटर वगैरह में इस तरह नापते हैं ना तो उस चीज के बारे में बताएगा तो वे शब्द परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। समझ में आई बेटा? हाँ, आगे है, जैसे मुझे दो मीटर कपड़ा दो, तो दो मीटर कपड़ा, कपड़े का नाप है कितना है? दो मीटर है। उसके बाद उसे एक किलो चीनी चाहिए। आप दुकान पे गए, आपने कहा कि मुझे चीनी कितनी चाहिए? एक किलो। तो यहाँ पर एक किलो, ये इसका नाप तोल है। समझ में आ गई ना बच्चों? मुझे थोड़ा पानी चाहिए, आपको प्यास कम लगी हुई है, आपने कहा कि भाई मुझे थोड़ा सा पानी दे दो। समझ में आई बच्चों? तो ये अनिश्चित भी है ये कि थोड़ा, कितना थोड़ा, भाई थोड़ा चाहिए मुझे। उसके बाद है सार्वनामिक विशेषण। सार्वनामिक विशेषण, अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला है, लेकिन उम्मीद करूँगा कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, जब कोई सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द से पहले आए, वह विशेषण शब्द की तरह संज्ञा की विशेषता बताए, उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। थोड़ा सा थोड़ा सा अच्छे से पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो इसका उदाहरण और देखो, वह आदमी व्यवहार से कुशल है। देखो ये क्या कह रहा है, जब कोई सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द से पहले आए, तो ये सर्वनाम है और संज्ञा शब्द आदमी है। सर्वनाम क्या है? वह है, और संज्ञा क्या है? आदमी। तो यह इससे पहले आए और वह विशेषण शब्द की तरह, विशेषण शब्द ये जैसे व्यवहार और कुशल है, संज्ञा की विशेषता बताता है। तो अब ये आदमी व्यवहार में कुशल है, कौन सा आदमी? वह आदमी व्यवहार में कुशल है। तो यहाँ पर वह क्या है? सार्वनामिक विशेषण। जैसे सर्वनाम, सर्वनाम में यह, वह, कौन, क्या, ये सब चीज आती है ना, तो यहाँ पर वह, तो ये क्या है आपका सार्वनामिक विशेषण। तो यह वह अपने आप में एक सर्वनाम है और आदमी यहाँ पर संज्ञा है। समझ में आई? कौन छात्र मेरा काम करेगा, तो ये देखो कौन, यहाँ पर ये क्या है? ये भी सर्वनाम है और ये संज्ञा से पहले आया हुआ है, तो ये क्या है? सार्वनामिक विशेषण। उम्मीद करता हूं बच्चों आपको ये समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।